माँ बच्चों तो बच्चों, इससे पहले हिंदी में हमने पार्ट दो पढ़े थे। कौन सा था वो पाठ? मीठा पहाड़। उस पाठ में हमें क्या बताया था कि किस तरह चींटियाँ एक साथ मिलजुल के रहती है, खूब मेहनत करती है और लड़ाई झगड़ा नहीं करती, है ना? ये सब हमें इस पाठ से हमें सीखने मिला था। ठीक उसी प्रकार आज हम परिवेश में एक नया पाठ पढ़ेंगे। तो आपकी परिवेश बुक निकालिए, उसमें पेज नंबर ट्वेंटी देखिए, उसमें पाठ तीन है। उसका नाम है कबूतर और मधुमक्खियाँ। तो बच्चों, कबूतर यानी पिजन, उसको इंग्लिश में पिजन कहते हैं ना, और मधुमक्खियाँ यानी मधुमक्खी यानी हनी बी, जो फूलों का रस चूसती है और उससे मीठा मीठा शहद बनाती है, और वो शहद हम सब खाते हैं ना। तो इस पार्ट में इस, इन दोनों की कहानी है कि किस तरह ये दोनों एक दूसरे की मदद करते हैं, और जब वो एक दूसरे की मदद करते हैं तो एक दूसरे को thank you बोल के उनका शुक्रिया अदा करते हैं। और इसमें यह भी बताया है कि हमें कभी भी कोई भी एनिमल्स, बर्ड्स को मारना नहीं चाहिए। तो चलिए हम इस पार्ट को पढ़ते हैं। एक जंगल था, उसमें एक सरोवर था। सरोवर के किनारे एक पेड़ पे रानी मक्खी अपने छत्ते में रहती थी। तो बच्चों, क्या था? एक जंगल था और जंगल में एक सरोवर था। सरोवर यानी तालाब। तालाब में बहुत सारा पानी होता है ना, तो जंगल में एक बहुत बड़ा सा तालाब था और उस तालाब के पास क्या था? उस तालाब के किनारे एक बहुत बड़ा पेड़ था और उस पेड़ में एक मक्खी रहती थी। उस मक्खी को रानी मक्खी क्यों कहा गया है? क्योंकि वो सभी मक्खियों की क्या थी? रानी थी। और वो अपने छत्ते में रहती थी। छत्ता यानी मधुमक्खी का जो घर होता है ना, जिसमें वो अपना शहद रखती है और वो सब मधुमक्खियाँ एक साथ रहती है, उसे क्या कहते हैं? छत्ता कहते हैं। और एक छत्ते में एक से अधिक मधुमक्खियाँ रहती है, इसलिए इस पार्ट में देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है मधुमक्खी या, क्योंकि उस छत्ते में बहुत सारी मधुमक्खियाँ रहती है, इसलिए। तो चलिए आगे देखते हैं। एक दिन बहुत तेज हवा चल रही थी। तेज हवा से रानी मक्खी पानी में गिर गई। उसी पेड़ की डाल पर एक कबूतर बैठा था। कबूतर यह सब देख रहा था। उसने तुरंत पेड़ से एक पत्ता तोड़ा और पानी में डाल दिया। पत्ता रानी मक्खी के समीप गिरा। रानी मक्खी झट से पत्ते पर चढ़ गई। तो बच्चों, फिर क्या हुआ? जंगल में एक दिन बहुत तेज हवा चलने लगी। तेज हवा के कारण जो हमारी रानी मक्खी थी, पेड़ पे जो रहती थी, वो क्या हुई? नीचे जो तालाब था, सरोवर था, उसमें क्या था? पानी था और उस पानी में वो गिर गई। अब मक्खी तो पानी में गिरेगी तो उसे क्या होगा? तैरना तो नहीं आता है ना, तो वो डूबने लगी। और ये सब कौन देख रहा था? ये सब एक कबूतर उसी पेड़ की डाल पे बैठा हुआ था और वो ये सब देख रहा था। फिर कबूतर ने क्या किया? तुरंत तुरंत यानी जल्दी से, एकदम फ़ौरन उस पेड़ से एक पत्ता तोड़ा। पत्ता यानी एक लीफ तोड़ा और उस लीफ को क्या किया? पानी में डाल दिया। फिर वो लीफ कहाँ जाके गिरा? रानी मक्खी के बिल्कुल समीप। समीप यानी उसके एकदम बिल्कुल पास में, जहाँ पे मक्खी गिरी थी पानी में, उसके बिल्कुल पास में जाके वो पत्ता गिरा। फिर रानी मक्खी ने क्या किया? रानी मक्खी ने झट से झट से यानी एकदम तुरंत, जल्दी, फ़ौरन उस पत्ते के ऊपर चढ़ गई और उसके ऊपर चढ़ के बैठ गई। फिर आगे देखिए। कबूतर नीचे आया, उसने पत्ते को अपनी चोंच में दबाया और बाहर रख दिया। रानी मक्खी ने कबूतर को धन्यवाद कहा और उड़ गई। फिर कबूतर ने क्या किया? वो तुरंत पेड़ पे से नीचे आया और उस पत्ते को अपनी चोंच में पकड़ा, चोंच से पकड़ा और उसे पानी में से उठा के बाहर ज़मीन पर रख दिया। फिर उससे क्या हुई? रानी मक्खी की जान बच गई। अगर वो कबूतर उस पेड़ पे से पत्ता नहीं डालता तो रानी मक्खी की जान नहीं बच पाती। वो क्या होती? वो पानी में तैर नहीं पाती और वो पानी में ही मर जाती। लेकिन कबूतर ने क्या किया? उसकी जान बचाई। फिर रानी मक्खी ने कबूतर को क्या कहा? धन्यवाद। धन्यवाद यानी thank you. उसको कहा कि आपने मेरी हेल्प की, इसलिए मैं आपको thank you कहती हूँ। ऐसा बोल के वो वहाँ से क्या हुई? उड़ गई, चली गई। फिर नेक्स्ट डे देखिए क्या हुआ। एक दिन जंगल में एक शिकारी आया। उसने ज़मीन पर कुछ दाने डाल दिए और पेड़ के पीछे छिप गया। थोड़ी देर बाद कबूतर अपने मित्रों के साथ दाना खाने नीचे आया। वे सभी जाल में फंस गए। उसी समय एक उसी समय शिकारी वहाँ आ गया। रानी मक्खी ने जाल में फंसे कबूतरों और शिकारी को देखा। वह तुरंत दूसरी मक्खियों को लेकर आ गई। मक्खियों के इतने बड़े झुंड को अपनी ओर आता आते देख शिकारी वहाँ से भाग गया। फिर क्या हुआ? एक दिन जंगल में कौन आया? एक शिकारी। शिकारी क्या करता है? एनिमल्स, बर्ड्स का शिकार करता है, उन्हें पकड़ता है, है ना? तो वो शिकारी आया। वो इसलिए आया क्योंकि उसको जंगल में किसी जानवर को पकड़ना था। तो फिर उसने क्या किया? जान किसी को पकड़ने के लिए ज़मीन पे कुछ दाने डाले, कुछ शीट्स डाले, जिससे वो कोई एनिमल्स देखे कि ये शीट्स पड़े तो वो खाने के लिए नीचे आए। तो उसने वो शीट्स डाले और जल्दी से वो जो बड़ा सा वहाँ पे पेड़ था उस पेड़ के पीछे जाके छिप गया। फिर थोड़े देर के बाद वहाँ पे क्या हुआ? कबूतर और उसके मित्रों, मित्रों मतलब उसके सारे फ्रेंड। कबूतर के फ्रेंड कौन होंगे? कबूतर ही होंगे ना। तो बहुत सारे कबूतर दाना खाने के लिए नीचे आए। उन लोग ने देखा कि ऊपर से कि पेड़ पे से देखा, ये तो इतने सारे दाने हैं तो वो सब खाने के लिए ज़मीन पे आए, लेकिन उन्हें तो पता नहीं था कि वहाँ पे जाल बिछा हुआ है। फिर वे सभी उस जाल में फंस गए और वो सब क्या हो, शिकारी का जो जाल फैलाया था, उस जाल में वे सब फंस गए। फिर जैसे ही देखा शिकारी ने कि सभी सभी कबूतर उस जाल में फंस गए तो वो तुरंत पेड़ पे से पीछे से आया। और ये सब कौन देख रही थी? रानी मक्खी ने देख लिया कि कबूतर, सारे कबूतर जाल में फंसे हैं और शिकारी उनके पास खड़ा है। और रानी मक्खी को समझ में आ गया कि ये शिकारी क्या करेगा, इन सभी कबूतरों को अपने साथ ले जाएगा। तो रानी मक्खी ने क्या की, तुरंत जल्दी से गई अपने छत्ते में और दूसरी मक्खियों को, यानी और भी जितनी मधुमक्खियाँ थी सबको अपने साथ बुलाकर लेके आई। फिर शिकारी ने देखा कि इतनी सारी मधुमक्खियाँ उसके पास आ रही है, तो वो क्या हुआ, वहाँ से भाग गया, क्योंकि मधुमक्खियाँ इतने सारे झुंड में, झुंड यानी ग्रुप में, उन लोग का ग्रुप बहुत बड़ा था, तो वो शिकारी को समझ में आ गया कि इतनी सारी मधुमक्खी अगर मेरे पास आ जाएगी तो वो सारी मुझे काट ले काटेगी, है ना, मधुमक्खियाँ बहुत ज़ोर से काटती है ना। तो शिकारी को वो सब देख के वो डर के वहाँ से भाग गया। फिर आगे रानी मक्खी उड़कर झट से अपने मित्र चिंकू चूहे को बुला लाई। चिंकू चूहे ने अपने पैने दांत से जाल काट दिया, कबूतर जाल से छूट गए। सभी कबूतर बोले, धन्यवाद बहन, आज तुमने हमारे प्राण बचा लिए। फिर क्या हुआ, रानी मक्खी क्या करी, वहाँ से उड़ गई, बहुत जल्दी से उड़ के झट से, झट से यानी तुरंत। उसका एक फ्रेंड था, कौन था उसका फ्रेंड? चूहा। और उस चूहे का क्या नाम था? चिंकू। तो वो रानी मक्खी अपने फ्रेंड चिंकू के पास गई, चूहे को बुला के लेके आई। क्यों? क्योंकि जो चूहे होते हैं ना, उनके तीथ बहुत शार्प होते हैं, तो वो अपने तीथ से किसी भी बड़े से बड़े जाल को काट सकते हैं इजीली। तो मधुमक्खी ने क्या किया, अपने मित्र को बुलाया और चूहे ने अपने पैने दांत, पैने यानी एकदम शार्प होते उनके दांत, दांत से उस जाल को क्या किया, सारे जाल को काट दिए और कबूतर उस जाल से छूट गए। और कबूतरों की क्या बच गई, जान बच गई। अगर रानी मक्खी उनको उनकी हेल्प नहीं करती तो कबूतरों की जान बचती नहीं ना, वो शिकारी उनको अपने साथ ले जाता। फिर सभी कबूतरों ने क्या किया पता है, रानी मक्खी को धन्यवाद बहन बोला, यानी उसको बोला कि thank you, आपने हमारी हेल्प की। अगर आज तुम हमारी हेल्प नहीं करती तो हमारे प्राण नहीं बचते। प्राण यानी जान, उनकी जान नहीं बचती ना। फिर उनने कहा कि आज तुमने हमारे क्या किए, हमारे प्राण बचा लिए। ऐसा बोल के सभी कबूतरों ने उसको thank you बोला और सभी वहाँ से उड़ गए।
तो बच्चों, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है कि हमें सदैव एक दूसरे की सहायता करनी चाहिए। जिस तरह मधुमक्खी ने कबूतर की सहायता की थी और कबूतर ने मधुमक्खी की सहायता की थी, है ना, उस तरह हमें सभी की एक दूसरे की सहायता करनी चाहिए और जिसने भी हमारी हेल्प की उसको हमें thank you, धन्यवाद, शुक्रिया ऐसे बोलना चाहिए।